तो आज मैं आप सभी को इस वीडियो में एक स्किन वाइटनिंग और स्किन लाइटनिंग फेस पैक बनाना सिखाऊंगी ये फेस पैक आपकी स्किन को बहुत ही जल्दी गोरा कर देगा और आपकी स्किन पर से संटान, डाक स्पॉट्स, पिग्मेंटेशन और दागदबू की प्राब्लम को जड़ से खतम करके आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा फेर, ग्लोइंग और रेडियन्ट बनाएगा तो इस फेस पैक को बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक कटोरी में डेड़ चमच चावल का आटा लेना है फिर हम इस तावल के आटे के अंदर आधा नीमबू निचोड़ेंगे या आप इसके अंदर एक से दो चमच नीमबू का रस डाल सकते हैं उसके बाद हम इसके अंदर आधा चमच शेहट डालना है यानि की हनी चहट डालने के बाद हम इसके अंदर लास इंडर डालेंगे जो कि है कच्चा दूद और यहाँ पर मैं दो से तीन चमच कच्चा दूद डाल कर इन सभी इंडरियंस को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर रही हूँ ताकि एक स्मूथ पेस्ट बने आपको इस पेस्ट को स्मूथ बनाना है और मेडियम कंसिस्टेंसी का बनाना है और उसके लिए आप अगर थोड़ा सा और कच्चा दूद डालना चाहें तो डाल सकते हैं मेरा पेस्ट थोड़ा सा थिक था और वह अच्छे से मिक्स नहीं हो पा रहा था है इसलिए मैंने इ पेस्ट पाक क्यों सेंसी मेडियम होनी चाहिए नहीं जादा थिक और नहीं जादा रानी और वह कुछ ऐसा दिखना चाहिए तो चलिए अब देखते हैं कि इस फेस्ट को कैसे यूस किया जया है बेस्ट रिजॉल्स पाने के लिए तो इस फेस्ट को स्तमाल करना बहुत ही आपको सबसे पहले इस paste के एक ठिक लेर अपनी skin पर लगानी है और इसको लगाने के बाद gently circular motion में 1-2 मिनिट तक massage करनी है या scrub करना है अपने face को इस paste से और एक से दो मिनिट स्क्रॉप करने के बाद आपको इस पेस्ट की एक और थिक लेर अपनी स्किन पर लगानी है और उसको ऐसे ही सूखने के लिए 20 से 25 मिनिट तक छोड़ देना है और जब वो अच्छी से सूख जाए तो उसको नॉर्मल पानी से धोकर अपने स्किन को पैडर और मश्यराइज कर लीजिए इस फेस पैक को लगाने से आपकी स्किन बहुत ज़्यादा फेर, ग्लोइंग, ग्रेडियेंट और बहुत ही ज़्यादा स्मूध बन जाएगी और यह आपकी इस चेहरे पर से रिंकल्स, फाइन लाइन्स और डार्क स्पॉट्स रैसी प्रॉबलम को भी जड़ से खतम करेगा आज के लिए बस इतना ही और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूले और आप मेरे चानल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं आसी बहुत सारी ईजी और एफेक्टिव होम रेमेडीज देखने के लिए और सब्सक्राइब करने के बाद आप उस बेल आइकन को दुबाना न भूले मेरे विडियो की रेगलर और फ्यूचर अपडेट्स पाने के लिए